हेलो व्यूवर्स, तो आज सीखने वाले हैं Newton-Raphson's Method के बारे में, जिसको NR Method भी बोला जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन जो है, using Newton Raphson method find the real root of the equation x cube minus two x minus five is equal to zero, correct up to three decimal places. आपको किसी तरह का भी क्वेश्चन दे, यहाँ पे सिर्फ फंक्शन चेंज होगा और up to three decimal places जो है यहाँ पे four places, five places, two places दे सकता है। तो आपको क्वेश्चन में ये चेंज करेगा या ये चेंज करेगा, आपको किसी तरह का भी क्वेश्चन दे और वो बनाना हो Newton-Raphson's Method से तो किस तरह से बनाएंगे आइए जानते हैं। और ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को, अंत तक देखिएगा वीडियो पूरा समझ जाएंगे। तो चलिए सॉल्यूशन करते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है फंक्शन दिया हुआ है, उसको फंक्शन मान लेते हैं f x. So f x जो है हमारा क्या है, x cube minus two x minus five है, ठीक है, ये हमारा फंक्शन है। तो फंक्शन में हम लोग क्या करेंगे, एफ जीरो एक रखेंगे, एक एफ वन रखेंगे, चेक करेंगे। क्यू जीरो वन रखेंगे, हमेशा हमको जीरो ही रखना पड़ता है, पहले हम लोग जीरो रख के चेक करेंगे, फिर उसके बाद वन रखेंगे, उसके बाद टू, उसके बाद थ्री, कब तक ले रखते चले जाएंगे, जब तक ले एक वैल्यू नेगेटिव ना आ जाए, उसके बाद पॉजिटिव ना आ जाए, ठीक है। तो एफ जीरो रख के देखते हैं, यहाँ पे जीरो का क्यूब हो जाएगा, माइनस टू इंटू जीरो हो जाएगा, ये जीरो रखना है एक्स के प्लेस पे, ठीक है, माइनस फाइव, तो हमारा जो वैल्यू है कितना आ जाएगा यहाँ से, माइनस फाइव आ जाएगा, ठीक है। माइनस फाइव आ चुका है, नेगेटिव आ चुका है, इसके बाद पॉजिटिव आ गया तो यहीं पे छोड़ देंगे, ठीक है। तो वन का क्यूब करेंगे, माइनस टू इंटू वन करेंगे, उसके बाद माइनस फाइव हो जाएगा, तो one minus two minus one minus five कितना हो गया हमारा, माइनस सिक्स। नेगेटिव नेगेटिव आ गया, तो क्या करना होता है, फिर बढ़ाना होता है। यहाँ पे पॉजिटिव आ जाता तो हम लोग छोड़ देते हैं यहीं पे, पर यहाँ पे तो नेगेटिव नेगेटिव है, नेगेटिव पॉजिटिव तो आया नहीं, कंटिन्यूसली आना होता है नेगेटिव पॉजिटिव। तो एफ टू रख के चेक करेंगे तो two cube minus two into two हो जाएगा, माइनस फाइव हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा, टू टू जा फोर टू जा एट, माइनस फोर फोर हो जाएगा, फोर माइनस फाइव कितना आ गया, माइनस वन, फिर से नेगेटिव आ गया, पॉजिटिव नहीं आ रहा है। तो फिर क्या करेंगे, अब एक और वैल्यू रखेंगे एफ थ्री का, ठीक है। नेगेटिव पॉजिटिव जब तक ले नहीं आ जाता हम लोग करते रहेंगे। तो यहाँ पे क्या करेंगे, थ्री का क्यूब हो जाएगा, माइनस टू इंटू थ्री हो जाएगा, माइनस फाइव हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन थ्री जा twenty seven, twenty seven minus three two जा सिक्स माइनस फाइव इलेवन, तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन। यहाँ पे देख सकते हैं नेगेटिव पॉजिटिव आ चुका है, तो हम लोग इतना पे ही छोड़ देंगे फंक्शन का वैल्यू। आपको एक और बात बता दूँ, अगर यहाँ पे देखिए यहाँ पे नेगेटिव आया है, ठीक है, और यहाँ पे नेगेटिव आया, अगर यहाँ पे नेगेटिव है और वन भी नेगेटिव आया, यहाँ पे पॉजिटिव आता तो वहीं पे छोड़ देते, ठीक है। अगर फर्स्ट में यहाँ पे पॉजिटिव आ जाता और यहाँ पे नेगेटिव आता, ठीक है, तो यहाँ पे नहीं छोड़ते, नेगेटिव के बाद पॉजिटिव आना चाहिए, ना कि पॉजिटिव के बाद नेगेटिव आना चाहिए, ठीक है। सपोज यहाँ पे पॉजिटिव आ गया, यहाँ पे नेगेटिव आ गया, तो यहाँ पे नहीं छोड़ना है, नेगेटिव के बाद पॉजिटिव आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे सपोज पॉजिटिव आया, नेगेटिव आया, नेगेटिव आया, यहाँ पे पॉजिटिव आया, तो यहाँ पे छोड़ेंगे, ठीक है। समझ रहे हैं मैंने क्या बोला? अगर यहाँ पे पॉजिटिव वैल्यू आया, यहाँ पे नेगेटिव आया, तो यहाँ पे पॉजिटिव नहीं जब तक ले आएगा तब तक ले नहीं छोड़ना है। सपोज यहाँ पे पॉजिटिव आया, यहाँ पे नेगेटिव आया, यहाँ पे नेगेटिव आया, यहाँ पे नेगेटिव आया, एक वैल्यू पॉजिटिव आएगा तो नेगेटिव पॉजिटिव हो गया तो छोड़ देंगे, ठीक है। समझ गए होंगे आई होप। तो चलिए आगे की तरफ चलते हैं। इसको चेक करने का एक कैलकुलेटर से भी सिखा देता हूँ आप लोग को, सजीलो होगा, तो आप लोग को इतना वैल्यू नहीं निकालना पड़ेगा, आप डायरेक्ट कर सकते हैं। क्या करेंगे, मोड क्लिक करेंगे, यहाँ पे मोड यहाँ पे देख सकते हैं, मोड के बाद यहाँ पे सेवन में टेबल है तो सेवन नंबर में क्लिक करेंगे, ठीक है। तो एफ एक्स दिख रहा है यहाँ पे आपको, कैलकुलेटर में एफ एक्स दिख रहा है, तो क्या करेंगे, फंक्शन कितना है यहाँ पे, फंक्शन जो है यहाँ पे टाइप कर लेंगे alpha x cube minus two alpha x minus five. इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन क्लिक कर लेंगे, देख सकते हैं यहाँ पे। करने के बाद हम लोग इक्वल टू खींचेंगे, इक्वल के बाद यहाँ पे स्टार्ट बोला जाएगा, स्टार्ट जो बोला जाएगा ना, वन दिख रहा है वहाँ पे जीरो क्लिक कर दे, जीरो लिख के यहाँ पे जीरो लिख दिए और इक्वल टू टिपे, और इंड पूछ रहा है तो इंड हम लोग क्या करेंगे, हमेशा टेन तक करेंगे, ठीक है। उसके बाद स्टेप वन पूछ रहा है, कुछ नहीं करेंगे, इक्वल इक्वल टू क्लिक कर देंगे। इक्वल टू क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे जो वैल्यू जीरो रखेंगे तो माइनस सिक्स आएगा, वन रखेंगे तो जीरो रखेंगे तो माइनस फाइव आएगा, वन रखेंगे तो माइनस सिक्स आएगा, इसी तरह से आ रहा है कि नहीं। टू रखेंगे तो माइनस वन आएगा, ठीक है। थ्री रखेंगे तो सिक्सटीन आएगा, यहाँ पे देख सकते हैं। फोर रखेंगे तो फिफ्टी वन आएगा। तो हम लोग को यहाँ पे से समझ सकते हैं कि नेगेटिव पॉजिटिव कौन में आ रहा है, टू में आ रहा है, एक थ्री में आ रहा है, ठीक है। ये टू है, ये थ्री है, तो हम लोग वही ले लेते हैं, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे क्या लिख देंगे उसके बाद, since F two and F three have have negative positive sign, या अपोजिट साइन भी लिख सकते हैं, हैव अपोजिट साइन। सो यहाँ पे लिख सकते हैं सो रूट, इस तरह से लिख सकते हैं, रूट लाइज बिटवीन, ठीक है, टू एंड थ्री इस तरह से लिख सकते हैं, क्योंकि टू में हमारा माइनस वन आया है, थ्री में प्लस आया है, इसलिए टू एंड थ्री लिखे हैं, ठीक है। यहाँ पे नेगेटिव आता है, यहाँ पे पॉजिटिव आ जाता तो ये करने की ज़रूरत नहीं पड़ता, वन टू लिखते हैं यहाँ पे, इस तरह से कर सकते हैं। तो इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद इनिशियल अप्रोक्सीमेशन मानना होता है। सो लेट करते हैं <clears throat> इनिशियल, हमेशा ये लैंग्वेज लिखना होता है, ठीक है, हमेशा लिख लीजिएगा इनिशियल अप्रोक्सीमेशन मान लेंगे x zero is equal to two and three के बीच में कोई भी नंबर मान लेंगे। तो टू एंड थ्री के बीच में कोई भी नंबर मान ले, मैं मान लेता हूँ टू पॉइंट फाइव, आप two point one, two point two, two point three, two point four, two point five कोई भी नंबर मान सकते हैं टू और थ्री के बीच में। यहाँ पे जो नंबर आएगा, मानो वन एंड टू आया तो वन और टू के बीच में one point one, one point two, one point three इस तरह से मान सकते हैं। यहाँ पे सिक्स और एट आया, सिक्स और सेवन आया तो क्या होगा, सिक्स सेवन के बीच में कोई भी नंबर यहाँ पे अप्रोक्सीमेशन मान सकते हैं, ठीक है। तो मैंने भी मान लिया। नाउ करके हमारा फंक्शन जो था एफ एक्स क्या था हमारा फंक्शन, यहाँ पे देख सकते हैं x cube minus two x minus five है, मैंने वही लिख दूंगा x cube minus two x minus five, ठीक है। इसके बाद हम लोग को डेरिवेटिव निकालना होता है, तो डेरिवेटिव निकालते वक्त आपको डेरिवेटिव आता ही होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री आगे आ जाएगा, एक्स का एक हो जाएगा, एक पावर घट जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर हो गया, माइनस इसका पावर वन है, वन इंटू टू, वन आगे आ जाएगा, वन इंटू टू टू हो जाएगा, एक्स का पावर एक घट जाएगा तो टू सिर्फ बच जाएगा, ठीक है। माइनस फाइव तो कांस्टेंट है, इसका डेरिवेटिव तो जीरो होता है, तो हम लोग का डेरिवेटिव निकाल लेंगे इस तरह से। इसके बाद क्या करेंगे आपको बता दूं, इसके बाद जो है सबसे इम्पोर्टेंट है, आपको लिखना होगा we know Newton Raphson's formula. मैंने आगे बोला था इसको एन आर भी बोलते हैं, ठीक है। तो एन आर का जो फार्मूला होता है आपको बता दूं, फार्मूला जो है x n plus one is equal to, formula होता है x n minus function of x n by derivative of function x n, ये फार्मूला होता है। हम सब काम इसी फार्मूले से करने वाले हैं। तो इतना करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद एन बराबर जीरो रखेंगे यहाँ पे, when n is equal to zero, आपको हमेशा जीरो रखना है, इतना प्रोसेस हमेशा करना है, ठीक है। When when n equal to zero जो है हमेशा रखना है, कोई भी क्वेश्चन है आपको जीरो ही रखना है। जब जीरो यहाँ पे रखेंगे एन में तो क्या हो जाएगा, x zero plus one x x one हो जाएगा कि नहीं। सपोज यहाँ पे जीरो प्लस वन हो जाएगा तो जीरो प्लस वन कितना होता है, वन होता है, तो एक्स वन हो जाएगा is equal to x n के प्लेस पर कितना रखना है, जीरो रखना है, तो जीरो हो जाएगा, x zero minus f x n के प्लेस पे कितना रखना है, एन के प्लेस में जीरो रखना है, ठीक है, by f dash एक्स एन जो है एक्स एन, एन के प्लेस में रखना है जीरो, ठीक है। तो अब देखिए एक्स जीरो है, एक्स जीरो हमारा कितना है यहाँ पे टू पॉइंट फाइव है, टू पॉइंट फाइव हो जाएगा, minus function f x zero है, फंक्शन हमारा क्या है, ये है फंक्शन, हमारा फंक्शन यही है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, टू पॉइंट फाइव का क्यूब कर देंगे, टू पॉइंट फाइव का क्यूब कर देंगे, माइनस टू इंटू एक्स के प्लेस पे टू पॉइंट फाइव रख देना है, माइनस फाइव है, फाइव रख देंगे इस तरह से। उसके बाद by f dash x zero है, एफ डैश एक्स जीरो मतलब हमारा फंक्शन जो है यहाँ पे डेरिवेटिव का फंक्शन क्या है, थ्री एक्स स्क्वायर है, तो थ्री इंटू एक्स स्क्वायर के प्लेस पे क्या करना है, टू पॉइंट फाइव रख देना है, टू पॉइंट फाइव स्क्वायर, ठीक है, two point five square minus two, इस तरह से कर लेना है, ठीक है। इस तरह से करिएगा तो इसका जो वैल्यू है इसको कैलकुलेटर करके देख लेते हैं कितना आता है यहाँ पे। तो एक बार कैलकुलेटर क्लिक करें, टू पॉइंट फाइव माइनस इस तरह से है, टू पॉइंट फाइव का क्यूब कर लेंगे, क्यूब करने के बाद कितना है minus two into two point five है, माइनस फाइव है, उसके बाद नीचे कितना है three into two point five का स्क्वायर है, माइनस टू है। यहाँ से देख सकते हैं आपका आ गया कितना two point one six four one, ठीक है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं हमारा वैल्यू जो है two point one six four one आ चुका है। अब इसके बाद क्या करने करेंगे, ठीक है, चलिए ऊपर इसको थोड़ा ऊपर ले जाते हैं, ठीक है। तो इसके बाद क्या करेंगे, अब n इक्वल टू जीरो रख चुके हैं यहाँ पे, अब n इक्वल टू वन रखेंगे, ठीक है, इसी तरह से रखना होता है। अब व्हेन क्या करेंगे, when n equal to one, one रखेंगे, तो वन रखेंगे तो क्या हो जाएगा आपको बता दूं, यहाँ पे न्यूटन्स फार्मूला जो है हमको वन एन बराबर वन रखना है। अब इस यहाँ पे वन रखना है तो वन प्लस यहाँ पे वन रखना है, तो वन प्लस वन कितना हो जाएगा टू, तो हमारा क्या हो जाएगा एक्स टू हो जाएगा, इज इक्वल टू वन रखना है एन के प्लेस पे तो वन हो जाएगा, माइनस एफ एक्स एन के प्लस पे वन रखना है, एन के प्लेस पे वन रख देंगे, एफ डैश एक्स एन के प्लेस पे वन रखना है इस तरह से, ठीक है। तो एक्स वन है यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं एक्स वन, एक्स वन का वैल्यू हम लोग कितना निकाले हैं, ये एक्स वन है, एक्स वन का value two point one six four one है, तो वही हम लोग यहाँ पे two point one six four one लिख देंगे, माइनस एफ एक्स वन है, ठीक है। तो एफ एक्स वन जो है हम लोग का जो था यहाँ पे देख ले, फंक्शन तो ये था हमारा एक्स क्यूब वाला, तो यही two point one six four one यहाँ पे क्यूब कर देंगे, two point one six four one cube कर देंगे, माइनस टू इंटू Two point one six four one कर देंगे, माइनस फाइव कर देंगे, बाई कितना करेंगे, एफ डैश एक्स वन है तो थ्री इंटू एक्स स्क्वायर के प्लेस पे कितना रखना है, two point one six four one रखना है, वन सिक्स फोर वन स्क्वायर हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। इस तरह से करेंगे तो हमारा जो वैल्यू है यहाँ पे कैलकुलेटर करेंगे तो हमारा जो वैल्यू आएगा वो आएगा two point zero nine seven one आ जाएगा। ठीक है, तो एक्स टू निकाल चुके हैं। अब हम एक्स थ्री की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, when n equal to two, zero ले चुके हैं, वन ले चुके हैं, अब टू की तरफ चलते हैं। तो when n equal to two रखेंगे आपका वही में हमारा जो न्यूटन फार्मूला है यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे टू रखेंगे तो टू प्लस वन कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो एक्स थ्री लिख सकते हैं यहाँ पे हम, एक्स थ्री यहाँ पे लिख सकते हैं इज इक्वल टू, यहाँ पे टू रख देना, यहाँ पे टू रख देना, यहाँ पे अब कितना ले रहे हैं, टू ले रहे हैं तो यहाँ पे टू रख देना, यहाँ पे टू रख देना है और यहाँ पे टू रख देना है। ठीक है, तो उसी तरह से हम लोग लिख सकते हैं x two minus f x two by f derivative x two, इस तरह से <clears throat> लिख सकते हैं। अब एक्स टू जो है हम लोग यहाँ पे वैल्यू निकाले थे, अभी अभी जस्ट निकाले थे, कितना निकाले थे एक्स टू का वैल्यू, यहाँ पे देख सकते हैं एक्स टू का value two point zero nine seven one आया हुआ है। अब फंक्शन में रखना होता है, फंक्शन में ये हमारा फंक्शन है तो यहाँ पे रख देंगे two point zero nine seven का cube minus two into two point zero nine seven one minus five लिख सकते हैं। इसी तरह से लिख सकते हैं two point zero nine seven one का क्यूब कर सकते हैं माइनस टू का two into two point zero nine seven one लिख सकते हैं माइनस फाइव लिख सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ एक्स के प्लेस पे two point zero nine seven one one रखना है। उसके बाद बाई हमारा कितना है, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कितना है हमारा एफ डेरिवेटिव एक्स टू है, एफ डेरिवेटिव एक्स टू यही है, थ्री एक्स स्क्वायर है, तो थ्री एक्स स्क्वायर के प्लेस पे कितना रखना है, two point zero nine seven one square minus two. अब इसको कैलकुलेट करेंगे तो जो हमारा वैल्यू आएगा वो आएगा two point zero nine four five आएगा। ठीक है, तो आपको कब तक ले करना है आपको ये समझना होगा। यहाँ पे up to three decimal places बोला गया है क्वेश्चन में, देख सकते हैं यहाँ पे up to three decimal places बोला गया है, तो डेसिमल के बाद तीन अंक रिपीट होना चाहिए, जब तक ले रिपीट नहीं होगा तब तक ले हमको करते रहना है। यहाँ पे डेसिमल के बाद जीरो नाइन आया हुआ है, डेसिमल के बाद जीरो नाइन टू डेसिमल आपका क्या है, रिपीट है। सो यहाँ पे two point zero nine seven, two point zero nine seven आ जाता, पॉइंट के बाद तीन डेसिमल, जो पॉइंट के बाद तीन अंक अगर रिपीट आता तो correct up to three decimal हमारा हो जाता, वहीं पे छोड़ देते। पर यहाँ पे सिर्फ टू पॉइंट जीरो नाइन पॉइंट के बाद जीरो नाइन आ रहा है, यहाँ पे भी जीरो नाइन रिपीट आ रहा है, तो यहाँ पे अप टू टू डेसिमल का ये आंसर है, थ्री डेसिमल का नहीं है। थ्री डेसिमल के लिए ये तीन अंक जो है पॉइंट के बाद तीन अंक रिपीट होना चाहिए, तो यहाँ पे रिपीट नहीं है तो फिर एक्स फोर निकालेंगे। एक्स फोर के लिए क्या करना पड़ेगा, when एन इक्वल टू थ्री रखेंगे, थ्री उसी में रखेंगे, रिपीट कर देंगे प्रोसेस सारा रिपीट कर देंगे। थ्री कहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे रखेंगे थ्री प्लस वन हो जाएगा, एक्स फोर हो जाएगा, यहाँ पे x three minus f x three by f dash x three हो जाएगा। ठीक है, तो वही करने वाला हूँ। तो एन बराबर थ्री रखेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, एक्स फोर हो जाएगा, एक्स थ्री माइनस कितना हो जाएगा ये f x three by f dash x three हो जाएगा। अब एक्स थ्री कितना हमारा निकला हुआ है, two point zero nine four five, two point zero nine four five हो जाएगा, माइनस हमको फंक्शन में रखना है तो यहाँ पे फंक्शन हम लोग यही लिखे हुए हैं, सिर्फ इसके प्लेस पे ये वैल्यू रख के क्यूब कर देंगे, two point zero nine four five cube कर देंगे, माइनस टू का टू हो जाएगा, इंटू इसके प्लेस पे two point zero nine, two point zero nine four five लिख देंगे, माइनस फाइव का फाइव लिख देंगे। इसको बाई करके हमारा कितना है derivative, three into two point zero nine four five square minus two कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे फंक्शन तो हमारा वही है ना, यहाँ पे two point zero zero nine four five cube minus two into zero nine two point zero nine four five minus five किए बाई इसको three into two point zero nine four five minus square minus two किए, वही किए हुए हैं यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग। ठीक है, तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा two point zero nine four five. तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे क्या है, पॉइंट के बाद तीन अंक रिपीट है, zero point nine two point zero nine four zero nine four zero nine four repeat आ गया। Correct up to three decimal था हमारा, यहाँ पे क्वेश्चन देख सकते हैं, correct up to three decimal था, डेसिमल के बाद तीन अंक रिपीट होना चाहिए, तो यहाँ पे तीन अंक रिपीट हो चुका है तो हम लोग यहीं पे छोड़ देंगे। ठीक है, correct up to four decimal बोलता तो यहाँ पे फाइव भी है, यहाँ पे भी फाइव है। ठीक है, तो correct up to four decimal भी यही आंसर हो जाएगा, थ्री डेसिमल भी यही आंसर हो जाएगा। सो आंसर हम लोग किस तरह से लिख सकते हैं, since the required root is two point zero nine four up to three decimal के लिए हमारा ये आंसर हो जाएगा। फोर डेसिमल के लागे यहाँ पे क्या लिखते, फाइव लिखते। ठीक है, two deci correct up to two decimal के लिए कितना लिखते, टू पॉइंट जीरो नाइन लिखते, क्योंकि जीरो नाइन हमारा यहाँ पे रिपीट था। Correct up to two decimal के लिए यहीं पे छोड़ देते हम लोग और आंसर लिख देते। Correct up to three decimal के लिए यहाँ पे zero nine four zero nine four यहाँ पे रिपीट है, इसलिए two point zero nine four three decimal के लिए आंसर लिख रहे हैं। फोर डेसिमल के लिए भी यहीं पे छोड़ छोड़ देते तो अभी भी आंसर हो जाता। ठीक है, आपको फोर डेसिमल के लिए पूछा जाता तो यहाँ पे पॉइंट के बाद चार अंक देखते रिपीट है कि नहीं, रिपीट हो गया तो यहीं पे छोड़ देंगे। तब तक ले नहीं छोड़ेंगे जब तक ले रिपीट ना हो। दो डेसिमल बोलेगा तो दो डेसिमल तक रिपीट होना चाहिए, थ्री डेसिमल बोलेगा तो थ्री डेसिमल तक रिपीट होना चाहिए, फोर डेसिमल बोलेगा तो फोर डेसिमल तक रिपीट होना चाहिए। तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना अगर समझ गए होंगे तो, ठीक है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो यार, और यहाँ पे ठोक दो, लाइक ठोक दो, सब्सक्राइब भी कर दो चैनल को। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट उमंग के साथ, चलता हूँ फिर।